जय श्री कृष्ण दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आपको मैं एक कहानी ही मान लीजिए, आप कहानी बताना चाहता हूँ, सुनाना चाहता हूँ। एक गांव में दो भाई, एक ग्यारह साल का था और एक सात आठ साल का था। दोनों घूमने के लिए चले गए। घूमते घूमते वो काफ़ी आगे निकल गए जंगल की तरफ। वहाँ पर एक कुएं, प्यास लगी उनको तो एक कुएं के पास पहुँच गए वो। तो पुराने ज़माने का जो कुआं था तो उसमें बाल्टी लटकी हुई थी। बड़े भाई ने पानी के लिए देख, देखने के लिए पानी है कि नहीं है, उस पर मुंडेर जो होती है उस पर चढ़ा, देखा तो देखने के लिए चढ़ा तो उसमें गिर गया वो। तो काफ़ी समय बाद उसके भाई, जो छोटा भाई था, उसने प्रयास किया निकालने का और वो कामयाब हो गया निकालने। उसने बड़े भाई को निकाल लिया। दोनों घर पहुँचे। काफ़ी समय हो गया, शाम हो गई। तो बड़े बुजुर्ग जो लोग होते हैं वो शाम को बैठ जाते हैं पेड़ के नीचे, बात करते हैं। तो उन्होंने उनको देखा तो बोले कि भाई आप इतनी लेट कहाँ गए थे? तो ऐसे ऐसे उन्होंने बात बताई कि ऐसे ऐसे बड़े भैया हैं वो गिर गए और उनको मैंने रस्सी से निकाल लिया, बचा लाया मैं। तो दोस्तों, किसी को विश्वास ही नहीं हुआ। सब ऐसे ही कह रहे थे कि बड़ा भाई ग्यारह साल का और ये छोटा भाई सात आठ साल का, ये कैसे निकाल सकता है, ये तो निकाल ही नहीं सकता, विश्वास ही नहीं होता। तो जो एक बुजुर्ग था वो बोला कि आराम से निकाल सकता है। कैसे? बोला कि वो अकेला था, उसको वहाँ पर डिमोटिवेट करने के लिए कोई नहीं था, उसके आत्मविश्वास को गिराने के लिए वहाँ कोई नहीं था। उसको ये आत्मविश्वास था, अकेला था, तो उसके पास आत्मविश्वास इतना था कि वो निकाल सकता है। उसने उस पर ही ध्यान केंद्रित किया और उसने मेहनत की, प्रयास किया, पॉजिटिव होकर तो निकालने में समर्थ हुआ, निकाला। यदि वहाँ पे कोई और होता तो वो कहता कि आप तो अरे तू तो काफ़ी छोटा है, तू कैसे निकाल सकता है? तो दोस्तों, हमारा आत्मबल जो है, हमारा आत्मविश्वास ही हमको जीत दिलाता है। जो भी आप काम करना चाहते हो, जिसमें भी आप सक्सेस पाना चाहते हो, तो उसके लिए आत्मबल, आत्मविश्वास खुद के ऊपर सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप लोगों के भरोसे बैठ गए कि दुनिया क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे, तो आप कुछ नहीं कर सकते। आत्मविश्वास रखिए और आगे बढ़िए। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब मेरे चैनल को कीजिए। जय श्री कृष्णा, धन्यवाद।